Tejashwi Yadav के करीबी नेता और Bihar के पूर्व मंत्री brishin patel के WhatsApp पर एडिटेड अश्लील Photo भेजकर 50 लाख रुपए की मांग की गई है। दरअसल वो Patna के कदमकुआं थाने इलाके में रहते हैं। दो अलग-अलग नंबरों से उनके मोबाइल पर WhatsApp कॉल करके बोला गया कि अगर 50 लाख नहीं देंगे तो Photo को सार्वजनिक कर आपका राजनीतिक करियर बर्बाद कर देंगे। दरअसल एडिटेड अश्लील Photo आने पर और 50 लाख रुपए मांगे जाने के बाद उन्होंने आर्थिक अपराध इकाई यानी ईओयू में केस दर्ज कराया है। केस दर्ज होने के बाद ईओयू जांच में जुटी हुई है। ईओयू को दी लिखित शिकायत में पूर्व मंत्री brishin patel ने कहा कि करीब दो महीने पहले एक महिला कदमकुआं थाना क्षेत्र में स्थित उनके आवास पर मिलने आई थी। उसने स्टाफ से कहा कि मुझे मंत्री जी से मिलना है। स्टाफ ने कहा मंत्री जी अभी नहीं मिल सकते हैं। हालांकि मंत्री ने शिकायत में कहा कि आरोपी महिला स्टाफ से मुझसे मिलाने की जिद करने लगी। स्टाफ ने समझाया लेकिन वह नहीं मानी। अंत में स्टाफ ने महिला को मुझसे मिलवा दिया। महिला ने कहा कि मैं एमएलए बनना चाहता हूं। इस पर मैंने कहा कि एमएलए बनना इतना आसान नहीं है। अगर राजनीति में दिलचस्पी है तो पार्टी से जुड़ जाए। इसके लिए आपको पार्टी कार्यालय आकर सदस्यता ग्रहण करनी होगी। हालांकि पूर्व मंत्री ने ईओयू को बताया कि वे एक दिन कार से हज भवन से एयरपोर्ट वाली सड़क होते हुए बेली रोड की ओर जा रहे थे। एक जगह वे रुके तो आरोपी महिला ने वहां उन्हें देख लिया। वह पास आकर बोली, पास ही मेरा घर है, थोड़ी देर के लिए चले। मैं उसके घर चला गया। मैंने महिला से पूछा कि पति कहाँ है? उसने कहा काम से बाहर गए हैं। घर में उस वक्त दो लड़कियां भी थी। पूछने पर महिला ने बताया कि दो बहनें हैं। महिला कुछ सामान लाने किचन में गई तो दोनों लड़कियां मेरे सामने कपड़े उतारने लगी। मैंने डांटा तो वे सहम गई। उसके बाद मैं वहां से निकल गई। हालांकि घटना के करीब दो महीने बाद 26 अक्टूबर और 31 अक्टूबर को दो मोबाइल नंबर से मेरे मोबाइल पर कॉल आया। कहा गया कि आपके पास दो लड़कियां गई थी जिनके साथ आपने अश्लील हरकत की, जिसके बाद मेरे मोबाइल नंबर पर दो नंबर से कॉल आया। इसके बाद मेरे WhatsApp पर एडिटेड अश्लील Photo भेजा गया और उसे फिर उसे डिलीट कर दिया। पूर्व मंत्री ने दर्ज केस में कहा कि वे उस Photo को ठीक से देख नहीं पाए। WhatsApp कॉल पर उसने 50 लाख की रकम मांगी और नहीं देने पर राजनीतिक करियर को बर्बाद करने की धमकी दी है। एक सीधे तौर पर Tejashwi Yadav के करीबी नेता, राजद के वरिष्ठ नेता brishin patel से कहीं ना कहीं अश्लील Photo भेजकर उनसे 50 लाख रुपए की डिमांड की गई है। हालांकि Photo जो है एडिटेड अश्लील Photo है। इसके बाद हालांकि जो नेत महिला है वो उनके घर पर पहले मिलने गई थी और उनसे मिलने की जिद करने लगी। हालांकि जब brishin patel से वो मुलाकात की तो वो एमएलए बनने की जिद की। हालांकि इस पर brishin patel ने कहा कि एमएलए बनना इतना आसान नहीं है। हालांकि जब वो एक बार हज भवन के करीब थे तो वहां वो उन्हें बुलाकर उन्हें अपने घर ले गई। उस वक्त उनके पति घर पर नहीं थे, दो लड़कियां उनके घर पर थी। जब उन्होंने पूछा कि आपके पति कहाँ हैं, तो उन्होंने सीधे तौर पर कहा पति बाहर है और दोनों लड़कियां उनके सामने कपड़े खोलने लगी, जिसके बाद brishin patel ने उन्हें डांट फटकार लगाई, जिसके बाद वो सहम गए। तमाम जो बड़ी बातें हैं वो खुलकर सामने आई हैं। तमाम जो हालांकि इस पर brishin patel ने ईओयू में केस दर्ज कराया है। तमाम जो बातें हैं वो उन्होंने लिखवाई, बयान दर्ज कराया है। हालांकि इसके बाद देखना होगा पुलिस क्या कुछ करती है, देखना दिलचस्प है। हालांकि इस चीज को लेकर आपका क्या मानना है कमेंट सेक्शन में रखिएगा। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए The India Top को सब्सक्राइब कर लीजिए। फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक और शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।